और तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? जाओ वहाँ उस लाइन में खड़े हो।
मैं क्यों जाऊँ उस लाइन में?
ये वीआईपी की लाइन है, जाओ वहाँ पे।
तो।
Aasma Ki Bachi Pe Uthaya Gaya Haath, अपनी बच्ची के लिए आजमा आई सामने। Colors TV के शो Udaariyaan के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा, जैसा कि Aasma की बच्ची अब पाँच साल की हो गई है, ऐसे में आजमा अकेली रख रही है जैद और अपनी पाँच साल की बच्ची का ध्यान। आजमा के गैर मौजूदगी में जैद और आजमा की पाँच साल की बच्ची मंदिर में आए हुए होते हैं और यहाँ पर मंदिर के नियम से अनजान होते हैं ये दोनों, क्योंकि ये दोनों बच्चे होते हैं। मंदिर में दो लाइन होती है, एक साधारण लोगों के लिए होती है और एक वीआईपी लोगों के लिए होती है। ऐसे में आजमा की बच्ची हंसते खेलते हुए वीआईपी लोगों के लाइन में आ खड़ी होती है, जिसके चलते वीआईपी लोगों का बच्ची पर गुस्सा आता है और यहाँ पर गुस्से में आकर एक औरत आके आजमा की बच्ची को लाइन से हटने के लिए कहती है और ये बोलने लग जाती है कि ये वीआईपी लोगों की लाइन है और ये बच्चे इस लाइन में नहीं आ सकते हैं, उन्हें साधारण लोगों के लाइन में जाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर आजमा की बच्ची ये जिद करने लग जाती है कि उसे इसी लाइन में रहना है। यहाँ पर जैद और आजमा की बच्ची एक साथ होते हैं, लेकिन वो औरत उनकी एक नहीं सुनती है और उनकी बचकानी हरकतों से परेशान होकर आजमा की बच्ची को थप्पड़ मारने के लिए अपना हाथ उठा देती है, पर आजमा भी पीछे नहीं हटती और ठीक मौके पर आकर उस औरत के हाथ को रोक लेती है और अपनी बच्ची को बचा लेती है। वेल, ऐसे में क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।